भोपाल से है, जहाँ मध्यप्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने बयान दिया है और कहा है कि देश का बजट आत्मनिर्भर भारत की तस्वीर है। उन्होंने कहा कि आठ लाख की टैक्स में छूट से एक सबसे बड़ी राहत दी। पीएम आवास योजना हो, युवाओं को रोजगार, युवाओं के लिए स्किल सेंटर खोले जाएँगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि महिलाओं को लेकर भी इस बजट, ये बजट खास है। और संवाददाता सूरज शर्मा ने खास बातचीत की है।
आज देश का आम बजट पेश हुआ है, क्या कुछ आम जनता को मिला है, इसको लेकर हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा से। सर, बजट को लेकर किस तरीके से आप देखते हैं, क्या कुछ सरकार ने जनता को राहत दी और खासतौर से टैक्स को लेकर लगातार लोगों की उम्मीद थी आठ साल बाद, अब कहीं ना कहीं वो उनकी उम्मीद पर खरा उतरते हुए नजर आ रहे हैं।
पिछली बार भी कोई टैक्स नहीं लगा था, पिछली बार भी बजट जनता के हित का बजट था। और मैं तो ये कहूँगा कि वित्त मंत्री जी का मैं धन्यवाद करूँगा कि पिछली बार जब बजट प्रस्तुत किया तो सारे हिंदुस्तान के जितने राज्य के वित्त मंत्री थे उन सबको उनने आमंत्रित किया था। पूर्व में चर्चा की कि बजट में क्या-क्या बेहतर होना चाहिए, सबके सुझाव लिए। और अभी भी जो बजट पेश हुआ है वह रचनात्मक है, ऐतिहासिक बजट है और सभी वर्गों का उसमें विशेष तौर से ध्यान रखा गया है। और प्राकृतिक खेती को मुझे लगता है कि विशेष जोर देकर के माननीय वित्त मंत्री जी ने कहा है कि प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए बड़ी संख्या में किसानों को इसका लाभ मिलेगा। और पीएम आवास में भी उन्होंने छियासठ प्रतिशत बढ़ा, बढ़ाया है उन्होंने। तो ये इस प्रकार के कई निर्णय अच्छे लिए हैं। विस्तार से जब बिंदु सब सामने आएँगे तो हम आपके सामने बताएँगे।
खासतौर से रेल बजट की बात हो या जो सीनियर सिटीजन है उनकी बचत लिमिट बढ़ा दी गई, खासतौर से सेविंग पे यदि बात करें तो साढ़े चार लाख से नौ लाख रुपए तक सीमा, समय सीमा कर दी है। और यदि महिलाएँ बचत खाते में पैसा जमा करती हैं तो कहीं ना कहीं साढ़े सात परसेंट उनको भी इंटरेस्ट दिया जाएगा।
बिल्कुल दिया जाएगा, ये अच्छी बात है, सराहना की जाना चाहिए। मातृशक्ति को प्रोत्साहन मिले, ये तो प्रधानमंत्री जी की मंशा रही है और सभी सरकार की रही है। तो इसलिए मुझे लगता है कि निर्णय बहुत अच्छे हुए हैं।
से युवाओं को स्किल्ड करने के लिए सरकार प्रदेश भर में तीस बड़े स्किल सेंटर्स खोल रही ताकि लोगों को रोजगार मिल सके और स्टार्टअप खुद का कर सके।
तभी तो तभी तो आत्मनिर्भर भारत होगा, जब अपने पांव पर खड़ा करने के लिए बजट में प्रावधान होंगे तभी आगे बढ़ेगा देश हमारा। और निश्चित रूप से इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये सब निर्णय लिए गए। Thank you.
खासतौर से आप मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री हैं, अगले महीने मध्य प्रदेश का बजट भी आ रहा है, तो मध्य प्रदेश की जनता को क्या कुछ मिलेगा?
प्रदेश का बजट बहुत बेहतर आएगा और हमने भी यहाँ पर मध्य प्रदेश में भी बजट के पूर्व अभी सुझाव आमंत्रित किए थे। 26 जनवरी तक हमने आम जनता से सुझाव आमंत्रित किए। यहाँ के प्रमुख उद्योगपति, वकील, चार्टर्ड अकाउंटेंट और सारे जितने भी इस प्रकार के व्यापारी हैं बड़े, उन सब लोगों को के साथ में हमने विचार विमर्श किया। उनसे हमने सुझाव मांगे और जितने अच्छे सुझाव होंगे उनको हम बजट में निश्चित रूप से प्रस्तुत करेंगे।
तो बिल्कुल देश का बजट आत्मनिर्भर भारत बनाने की तस्वीर का बजट है और आने वाले समय में मध्य प्रदेश का बजट भी कुछ ऐसा ही होगा। इसको लेकर प्रदेश की जनता से भी मध्य प्रदेश सरकार ने सुझाव मांगे हैं। तो अब देखना ये होगा कि देश के आम बजट के बाद मध्य प्रदेश का बजट कैसा होगा। अश्विनी सिंह के साथ सूरज शर्मा, बंसल न्यूज़, भोपाल।